नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित Astrologer. आज हम बात करेंगे गुरु चंडाल योग <clears throat> जो बना हुआ है तो इसका 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। 22 अप्रैल से जो है 2023 से गुरु जो हैं राहु के साथ आ गए हैं, क्योंकि राहु और गुरु का जो योग बनता है इसे चंडाल योग कहते हैं। तो यह 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, कौन सी ऐसी 4 राशियां हैं जिनको कष्ट परेशानियां बढ़ सकती हैं, यह सारी बातें इस वीडियो में आपको आगे बतलाऊंगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। जैसा आप जानते ही हैं कि हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ शेयर मार्केट के एस्ट्रोलॉजी के कार्य किए जाते हैं, जिसमें आप gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन ले सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे क्योंकि 22 अप्रैल से जो है मेष राशि में गुरु हैं, सूर्य हैं, राहु हैं और बुध, ये चारों ग्रह एक साथ आ चुके हैं। लेकिन हम यहाँ पर जो है चंडाल योग यानी गुरु और राहु के द्वारा बनने वाले इस योग का जो है वर्णन करेंगे। और गुरु और राहु का यह चंडाल योग जो है 30 अक्टूबर तक एक साथ रहेगा, यानी कि ये आने वाले 7 महीने किस राशि के लिए क्या फल दे सकते हैं, इसके बारे में आगे आके आप, आपको बतलाऊंगी। अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से जो है ग्रह नक्षत्र का परिवर्तन होता है और युतियाँ बनती हैं तो व्यक्ति के जीवन में प्रभावित करती हैं। ग्रहों की बदलती चाल जो रहती है जीवन पर जो है महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है। अच्छे ग्रह रहेंगे, अच्छी युति बनती हैं, जिन राशियों को लाभ के योग बनेंगे उन्हें हमेशा फायदे के योग बनते हैं। लेकिन जिस भी कुंडली में यदि दुख स्थानों पर इनका योग, युति या संयुक्ति बन जाती है तो ऐसी स्थिति में कष्ट और परेशानियां व्यक्ति के जीवन में बढ़ जाती हैं। क्योंकि यहाँ पर गोचर की बात हो रही है तो आप अपनी लग्न कुंडली से, चंद्र कुंडली से इस फल को देख सकते हैं। क्योंकि कोई भी व्यक्ति हो हमेशा यही चाहता है कि वह परेशानियों से मुक्त रहे, लेकिन ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव जो है हमारे जीवन में उथल-पुथल मचाता रहता है और इसके कारण ही हमारी ज़िंदगी में अनेक प्रकार के मोड़ हमको देखने को मिलते हैं। गुरु चंडाल योग, क्योंकि राहु और गुरु साथ में हैं इसलिए इसे चंडाल योग कहा जाता है। बृहस्पति जो हैं देवताओं के गुरु हैं और राहु जो हैं असुरों के गुरु हैं। तो यह जब दोनों मिलते हैं, क्योंकि एक सकारात्मक ऊर्जा देने वाला ग्रह है, एक नकारात्मक ऊर्जा देने वाला ग्रह है। जब यदि इनका संयोग बन जाता है यानी कि चंडाल योग बन जाता है तो ऐसी ज़िंदगी में जो है खुशहाली की जगह नकारात्मक एनर्जी की अधिकता हो जाती है।
और जब नेगेटिव एनर्जी अधिक मात्रा में हो जाती है तो व्यक्ति के हर सोचे समझे कार्यों पर जो है पानी पड़ जाता है, उसकी आशाओं पर पानी पड़ जाता है, इच्छाओं पर पानी पड़ जाता है और वह सोचे हुए कार्य को पूरा नहीं कर पाता। और इसी चक्कर में सही गलत का फैसला ना ले पाने के कारण गलत कार्य कर बैठता है और इसका खामियाजा उसे उठाना पड़ता है। तो ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव जो रहता है हमारे जीवन में हमेशा देखने को मिलता है। राहु भ्रम भी पैदा करते हैं क्योंकि छाया ग्रह हैं, इनका कोई आकार प्रकार नहीं है। जिस ग्रह के साथ रहते हैं उसी प्रकार का प्रभाव हमारे जीवन पर छोड़ देते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि बारह राशियों पर इस चंडाल योग का जो है सात महीने किस प्रकार का असर रह सकता है, किन राशि वालों को विशेष खतरे के योग हैं जिन्हें सावधानी रखनी चाहिए और दूसरी राशियों पर और क्या प्रभाव पड़ सकता है, तो यह सब आपको जानकारी दूंगी। तो सबसे पहले देखेंगे हम मेष राशि। तो जी हाँ दोस्तों, यदि हम मेष राशि देख रहे हैं तो मेष राशि के लग्न में ही राहु गुरु यानी कि चंडाल योग बन रहा है। ऐसी स्थिति में जो है अत्यधिक नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन में देखने को मिलेंगे। जीवन में अशांति, रोज शरीर को कष्ट और इसके साथ ही आर्थिक स्थिति भी प्रभावित होगी। सोचे समझे हुए कार्य और योजनाओं पर जो है प्रभाव पड़ेगा, उनको पूरा होने में देर लगेगी, विघ्न बाधाएं उपस्थित होंगी, मन में अशांति लगी रहेगी। इसके साथ जो है वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए भी जो है बारहवें भाव पर गुरु चंडाल योग बन रहा है। ऐसी स्थिति में बारहवां भाव क्योंकि व्यय का होता है और वृषभ राशि वालों के लिए गुरुदेव बारहवें भाव के स्वामी, ग्यारहवें भाव के स्वामी भी हैं और अष्टम के भी हैं, लेकिन बारहवें भाव में जाने से ये आपको मिलने वाले हर लाभ की हानि करेंगे। यात्राओं के योग बनाएंगे, अस्पताल, कोर्ट कचहरी, वाद विवाद इनकी संभावना बढ़ सकती है, धन हानि आपकी हो सकती है। तो वृषभ राशि वालों के लिए भी जो यह योग बन रहा है तो इसमें आपको सावधानी रखने की ज़रूरत पड़ेगी। अगली राशि हम देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि के लाभ भाव में गुरु चंडाल योग का जो है बन रहा है। ऐसी स्थिति में जो है आपके कार्य व्यापार में तो अचानक किसी न किसी प्रकार से लाभ देखने को मिलेंगे, लेकिन जो नेगेटिव एनर्जी आपके मन में बनी हुई है उस प्रभाव के कारण आपको अशांति लगी रहेगी। संतान, शिक्षा, कार्य व्यापार के क्षेत्र में विशेष परेशानियां आपको देखने को मिल सकती हैं। जहां से आपको अधिक आय की संभावना है उस काम में आपको बाधाएं उत्पन्न हो सकती हैं। घर परिवार में कलह की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, तो ऐसे में आपको विशेष सावधानी रखने की आवश्यकता पड़ेगी।
अगली राशि हम देखते हैं, आती है आपकी कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए दसम भाव यानी कि कार्य क्षेत्र के स्थान पर जो है गुरु राहू का चाण्डाल योग बन रहा है। ऐसी स्थिति में आपके कार्य व्यवहार को यह प्रभावित करेगा, लेकिन गुरु जो है धन स्थान को भी देख रहे हैं और इसके साथ जो है छठवें भाव को भी देख रहे हैं, यानी कि ऋण रोग शत्रुओं से कुछ आपको जो है निजात मिल सकती है, लेकिन कार्य व्यवहार व्यापार इनमें कुछ बाधाएं उत्पन्न हो सकती हैं और विघ्न उत्पन्न हो सकते हैं, तो आपको भी जो है सावधानी पूर्वक रहने की आवश्यकता पड़ेगी। अगली राशि हम देखेंगे सिंह राशि वालों के लिए भाग्य भाव में यह योग बन रहा है, तो ऐसे में गुरु राहु की युति जब भाग्य में बन जाती है तो धार्मिक यात्राओं कार्य क्षेत्र बढ़ जाते हैं और धार्मिक विशेष रुचियां बढ़ जाती हैं, तीर्थ यात्राओं के योग बन जाते हैं, आर्थिक स्थिति उत्तम बनती है, शारीरिक स्वास्थ्य में जो है लाभ होता है, लेकिन मानसिक खिन्नता बनी रहती है, क्योंकि यह राहु से गुरु ग्रह प्रभावित हैं और पंचम स्थान विद्या बुद्धि के स्थान को जो है मन में भ्रम की स्थिति पैदा हो जाती है, जिसके कारण सोचे समझे कार्यों पर जो है सफलता नहीं मिल पाती। कन्या राशि वालों के लिए अष्टम में गोचर हो रहा है, तो अष्टम में गोचर होने से जो है गुप्त तरीकों से आपको परेशानियां उत्पन्न कर सकती हैं, गुप्त रोगों से पीड़ाएं हो सकती हैं, बड़ी बड़ी रोग बीमारियों की जो है सूचना मिल सकती है और परेशानियां बढ़ सकती हैं। तो इसीलिए कन्या राशि वालों के लिए सावधानी पूर्वक रहें और उपाय आदि करते रहें। तुला राशि वालों के लिए सप्तम भाव पे गुरु चंडाल योग बन रहा है। ऐसे में आपके कार्य व्यवहार को प्रभावित कर सकता है। आपको अचानक लाभ और हानि दोनों के योग देखने को मिलेंगे। इसके साथ पारिवारिक जीवन में भी कुछ कलह अशांति उत्पन्न हो सकती है, तो इससे मुक्ति पाने के लिए शांति को अपने जीवन में अपनाएं तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए हम देखेंगे छठवें स्थान पर यानी कि ऋण रोग और शत्रुओं के स्थान पर यह योग बन रहा है, तो ऐसी स्थिति में यह योग आपको जो है ऋण रोग और शत्रुओं से मुक्त करा सकता है, विघ्न बाधाएं आपकी दूर कर सकता है, लेकिन आपके खर्चे बढ़ सकते हैं, यात्राओं के योग बन सकते हैं, सोचे हुए कार्य में विघ्न आ सकता है। अगली राशि देखेंगे हम धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए पंचम भाव पे यानी विद्या बुद्धि ज्ञान और संतान के भाव पे जो है राहु चंडा गुरु और राहु का योग यानी चंडाल योग बन रहा है। इसके प्रभाव से आपकी आय तो उत्तम रहेगी, लेकिन आपके मन मति भ्रम और मन में जो भ्रम पैदा होगा इससे आप बने बनाए कार्यों को स्वयं बिगाड़ेंगे। और विद्यार्थी परीक्षा देने जावेंगे तो मति भ्रम के कारण जो है आपको जो है परेशानियां उत्पन्न स्वयं कर सकते हैं। लग्न पर दृष्टि रहेगी, स्वास्थ्य को सुधारेगी, लेकिन चिंताएं और फिक्र आपको हमेशा लगी रहेंगी। तो इस प्रकार से जो है धनु राशि वालों के लिए भी मिला जुला असर देखने को मिलेगा। मकर राशि वालों के लिए हम देखेंगे, क्योंकि धनु राशि वालों के लिए जो है व्यापार में हानि भी देखी जा सकती है, खर्चे आपके अधिक वृद्धि हो सकती है और इसलिए आपको कैरियर में भी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। तो इस प्रकार से धनु राशि वालों के लिए भी जो है राहु गुरु का जो चंडाल योग है अशुभ फल ही प्रदान करेगा। मकर राशि वालों के लिए हम देखेंगे तो केंद्र में यह योग बन रहा है, क्योंकि केंद्र में गुरु ग्रह भी शुभ फल देते हैं और इनकी दृष्टि दशम भाव पे पड़ रही है, तो कार्य व्यवहार के क्षेत्र में कुछ आपको सफलताएं देखने को मिल सकती हैं। लेकिन गुरु ग्रह पराक्रम के कारक हैं और चतुर्थ में है, तो चतुर्थ में कोई भी ग्रह जो है पूर्णतः शुभ फल नहीं दे पाता है और चतुर्थ गुरु जो आ जाता है तो परेशानियों, घर परिवार में शोक आदि की उत्पत्ति कर देता है, विघ्न बाधाएं उत्पन्न कर देता है, घरेलू वाद विवाद की स्थितियां बढ़ जाती हैं, भूमि, भवन, वाहन इनसे संबंधी घरेलू विवाद भी देखने को मिलते हैं। तो इसीलिए जो है सावधानी पूर्वक आपको कार्य व्यवहार की ज़रूरत रहेगी। अगली राशि हम देखते हैं कुंभ राशि वालों के लिए जो है जो है आपका पराक्रम स्थान पर चंडाल योग बना हुआ है, तो ऐसी स्थिति में यह आपके पराक्रम को कहीं से कहीं ले जा सकते हैं। भाग्य को देख रहे हैं, शुभ फल प्रदान करेंगे और लाभ पर दृष्टि है तो उत्तम आपको लाभ देखने को मिलेगा, यानी कि कुंभ राशि वालों के लिए ये शुभ फल देंगे। अगली राशि आती है मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए द्वितीय भाव पे गोचर हो रहा है, तो घर, कुटुंब, परिवार में जो है वाद विवाद या अशांति, कलह की स्थिति देखी जा सकती है। तो कृपया कर घर में जो है वाद विवाद की स्थिति से बचें, मन में शांति बनाए रखें। तो ऐसे में जो है यह प्रभाव जो है कम प्रभावित पड़ेगा, क्योंकि यह प्रभाव जो है अष्टम भाव पे भी पड़ रहा है, तो गुप्त परेशानियां, चिंता और रोग आदि की यह उत्पत्ति भी कर सकता है। छठवें भाव को देख रहा है तो ऋण रोग शत्रुओं से आपको मुक्ति दिला सकता है। तो इस प्रकार से मीन राशि वालों के लिए भी यह मिला जुला असर रहेगा। तो इस प्रकार से जिन राशियों को जो है कष्ट के योग हैं, वे कोई भी बड़े बड़े कार्य निर्णय लेने में विचार कर लें, समझ लें, इसके बाद कार्य करें। और इसके साथ जो है इसके साथ जो है आप इसके लिए क्या उपाय कर सकते हैं, तो गुरु और राहु का चंडाल योग जब भी बनता है, यदि आपकी कुंडली में जो है गुरु बलवान है, अच्छी स्थिति में है, तो आप जो है पुखराज या पीला सुनहला पहन करके जो है इसका शुभ फल ले सकते हैं। और यदि क्योंकि कुंडली स्टोन कुंडली के अनुसार ही पहनने चाहिए और राहु की स्थिति बहुत अधिक खराब है तो गोमेद रत्न को धारण कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए कुंडली देखने की आवश्यकता पड़ती है। और सीधे सरल जो उपाय हैं इसमें जो है आप नारियल लेकर के, कच्चा नारियल लेकर के जो है बुधवार के दिन किसी भी शिव मंदिर में रख कर आवें अपने। ऐसा करने से जो है राहु की शांति होती है और जो सफाई कर्मचारी रहते हैं इनको भोजन आदि बांटना चाहिए ज़रूरतमंद लोगों को। ऐसा करने से राहु ग्रह प्रसन्न होते हैं। गुरु ग्रह को प्रसन्न करने के लिए हल्दी का तिलक लगावें, इसके साथ एक चुटकी हल्दी का स्नान जरूर करें। ऐसा करने से इसकी जो नकारात्मक ऊर्जाएं हैं वह दूर होंगी। और ओम श्री गुरुवे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करते रहें। और जिसकी कुंडली में राहु ग्रह बहुत अधिक कष्टकारी स्थिति में है उन्हें ओम रम राहवे नमः इस मंत्र का जो है जाप करते रहना चाहिए। तो इस प्रकार से जब दोनों ग्रह हैं तो इन दोनों की हम रेमेडी उपाय करेंगे तो इनसे हमको शांति देखने को मिलती है। तो जी हाँ दोस्तों, यह रहा राहु और गुरु का चाण्डाल योग जिसका फल मैंने आपको बताया। अधिक जानकारी सूक्ष्म प्रेडिक्शन हमें अपनी जन्म पत्रिका से लेना चाहिए। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।